विमर्स के यूटूब चैनल में आप सभी का स्वागत है दिखी बच्चे जैसे हमने आपको लगातार पढ़ा है यूवी पुलिस के लिए सभी टीम ने बहुत ही अच्छी तरीकी से मेहनत की थी और लगन के साथ आपने भी हमारा साथ दियातार आपने भी बहुत ही मेहनत की है और उसका नतीजा आपके सामने है हाँ ठीके जो हमारे बैच चलते हैं ओलाइन ओफलाइन दूनों तरह के बैच चलते हैं और वहां से आपके दिखी हिंदी के 148 कोशन ते जिसमें आपको मिले हैं 124 जो हमारी किलास से हुई है और अभी आपको मैं वीद पूरूब सफलता जरूर मिलने वाली है उससे पहले मैं आपको एक बात कहना चाहता हूँ मेरे जुनों का नतीजा जरूर निकलेगा इसी सिया समंदर से नूर निकलेगा जी हाँ याद रखना अगर आप लगातार इसी तरह से मेहनत करेंगे तो एक दिन आप एक नूर के जैसे अपन क्योंकि आपने भरोसा किया है व्यमर्स पे और व्यमर्स ने आपको वह अच्छा कंटेंड दिया है जो आपकी परिक्षा में पूछा गया है और आपने अच्छा उस रहेंगे अच्छे content के साथ चली जान लेते हैं पर question कहां से पुछेंगे और किस तरह से राधा ने पायल से चिठ्थी लिखवाई यहां पर क्या होगा question बदल जाएंगे लेकिन content वही रहने वाला है यहां पर मोहन ने स्याम से पत्र लिखवाया तो यहां पर question एक जैसे मिले हैं तो यहां पर क्या बना प्रेनार्थक के रिए और आपका answer यहां पर भी प्रेनार्थक है उसके बाद आप देखेंगे दूसरा question चिलाहट में प्रत्य होते हैं बाद में लगने फाल को इसके बिल्कुल हु बहु कोशन आपके सामने लिखा हुआ है और यह आपकी परिक्षा में पुछा गया और आंसर यहां पर बना है चिल आहट क्या आहट और यहां पर आपका आहट ही लिखा हुआ है चले आगे देखते हैं अब यहां पर निम लिखेत में से किस सब्द का एक वच साक्षत क्या है यह है बहुवचन उसके बाद देखेंगे नलीन और राजीव तो नलीन और राजीव आप यहां पर देखेंगे यहां पर लिखा है राजीव और यहां पर आप से पता चल जाएगा किसके हैं कमल तो यहां पर उप्शन में कमल लिखा हुआ है तो देखें हमा तो यहां पर आपके सामने पिरसन वाचक लिखा हुआ है उसी प्रिकास से यहां पर पूछा गया मदीरा तो मदीरा आप देखेंगे तो मदीरा मदीरा पिलस आले लिखा है तो उसी पिरकास से हिम पिलस आले तो यहां पर एकी संदी वन गया दिर्ग संदी तो यह भी आपके सामने और यहां पर देखेंगे विद्धुरूप के आपके एक महीने पहले की यह वीडियो है जो हमने आपको यूटूब पर पढ़ाईती उसक अभी पाराथ करते हों यहां पर पूछए गया आप से समासु तो यहां पर आपके सामने है और यहां पर क्या पूछा है रक्त से रंजित तो यह आप कारक आप देख रहें हैं कंपर कारक हैं तो कारक इसमें प्रियोग किये जाते हैं जिसमें विभक्ती चिनका होता है तो रक्त से रंकित यहां पर हो जाएगा के लिए रहे तो यहां पर सभी कारकों का जो कारक होते हैं वे तत्पुर्श समास में प्रियोग किये जाते हैं देखे आगे अउतरन का दूसरा नाम पूछाए तो अउतरन यहां पे लिखा उधरन और यहां पे भी उधरन लिखाए उसी प्रिकास आप देखें सतसाई का अर्थ क्या होता है सास् stub का समाहा लेकिन यहां पे आप से किस रूप में पूछा गया है संख्या वाचक तो संख् वीडियों में भी जाके चेक कर सकते, कब तब यह हमने आपको किलास पढ़ाइए, गाथ कि यहां पर राम अभी सोएगा, उसके बाद यहां पर क्या का है, राम आम खाता है, सोना और खाता है, यहां पर थोड़ा डिफरेंट्स है, लेकिन बात एकी है क्योंकि यहां पर बिल्वाज्स और यहां पर बिल्कुल आपको सबूतों के साथ यहां पर साथ आपको अच्छा परिनाम दिया चलिए आगे दिखते हैं पर किरोध का पुछा इस्थाइभाव तो किरोध का होता है रोध बिल्कुल हुबा हुए कोई भी यहां पर डिफरेंस नहीं है रोध यहां पर है उसके बाद सोट है कि दुट्य और तृत्य में तो यहां पर कि किसे में होता है बच्छो उक्मा अलंकार में होता है वही यहां पर आपसे पूछा गया है उक्मा अलंकार यहां पर लिखा हुआ है और यहां पर आपके सामने बिल्कुल लिखा है बाटना है एकी बात है ठीक है और यहां पर आपके सामने बिल्कुल लिखा है जो हुब नहीं तो यहां पर क्या है ससी धर और ससी धर देखिए तर यहां पर और यहां पर चांधार आपके सामने लिखा हुआ है चलिए आगे चलते हैं अब यहां और यहां पर लिखा है। बादल का होता है बिलकुल यहें पर उसी प्रिकार से मेग लिखा है और मेग यहां पर आ चुका है बादल क्या बादल बन चुका है देखे बिलकुल सिर्ट उसे हमें कोई भी डिफरेंट नहीं है इसमें इस्तरी जो अभीने करते हैं इस्तरी एक तो अभीनेता जो पुरुस होता है पुरुस जाती का और एक इस्तरी तो अभीनेता के लिए हम इस्तरी का प्रियोट का करते हैं अभीनेतरी के रूप में करते हैं और यहां पे लिखा है अभीनेतरी क्या क्लियर है इसके बाद यहां पे मान सरोवर किसकी रचना है है तो मान सरोवर किसकी रचना है आप यहाँ पर देख लेंगे मान सरोवर है मौनसी प्रेमото l events left यहां पे हो बहुत है कुछ भी यहां पे कोई in यहाँ पर अपने जैसे पढ़ा है वैसे छपा आपको अपकी पृष्षा में मिला है, चलिए आगे चलते है, कौन सी पष्चिमी हिंदी है, टेखिए यहाँ पर पष्चिमी क्या है बांगृू लिखा हैं यहाँ पर आप देखेंगे बांगृू हर्यानवी या स का जाटू है और उसका ही एक अन्या नाम बांगरू कहा गया है उसके बाद देखेंगे निमन वैसे नहीं तो नहीं का प्रियोग किसमे करते हैं तो नहीं का प्रियोग तो यहां पर लिखा है निसेद वाचक में करते हैं तो यहां पर नहीं लिखा है आप देख लेंगे तो यह का प्रियो क्या जाता है तो वहाँ पे संबोधन होता है आप यहाँ पे संबोधन देखेंगे और यहाँ पे देखना है आपको अरे जी लिखा हुआ है और संबोधन कारक के बारे में कहा है और आंसर आपका यहाँ पे जी अरे यहाँ पे बना हुआ है और उसमें क्या तो उल इह आपके exam से पहले कराएवी class हैं उसके बाद देखें हैं आपे adi से antกो क्या कहा जाता है देखें कुछ change नहीं है आदी से ant को क्या कहा जाता है अध्योपांत कहा जाता है हू बहू आपको यहाँ पे देखने के लिए मिल रहा है उसके बाद करें तो हैं पर निर्वाद और निर्विवाद तीकि सलागा या इस्तूती यहां पर लिखा है निंदा यहां पर लिखा है और यहां पर भी आप देख रहेंगे निंदा यहां पर लिखा है ठीक है तो उससे क्या है हम पहचान लेते हैं कि हां यहां से कोशन पू लुँए और यहां पर stinks के बारे में बुछक है कौन साूर सचक चिए बिलकुल हूब हुआ हुओ, पिरसान वाचक का चिए यहां पर है और इस चिन के बारे में बात कीए तो यहां पर कौन बना है कोई भी चैनल नहीं है बिल्कुल हुबा हुए जैसे हमने पढ़ाया वैसे आपको परिख्षा में मिला है देखेने के लिए और यह वीडियो कितरी पुरानी है तो यहाँ पे आप देख लेंगे यहाँ पर एक मन्त पुरानी है तो यह इसकी इमांदार विशेशन है और जब विशेशन होते हैं वो क्या होते हैं गुण होते हैं एक व्यक्ति के गुण होते हैं वो इमांदार है बुद्धी मान है ठीक है परिश्रह नहीं है यह से भी किसमा आते हैं गुण माते हैं और यहां पे हूब हुआ आपको विशेशन मिला है इमानदार और यहाँ पे भी पूछा गया है इमानदार ही चलिगे आगे चलते हैं देखे अब यहाँ पे तस्सम की बात करते है कोई बी चैन यहाँ पर नहीं है इसके बार बात करते हैं यहां पे कुमोधी है और ज्योतंञाएं दुखे ऐस से कजते हैं। प्रहआ पयचान चलते हैं कि चांधने का ही है परियाय हो यहां पे आग आप देखे लेंगे कि आलोक उजला रोशनी भी कहा जाता है। चलिए आगे चलते हैं माने बच्चे को मिठाई दी देखे को मिठाई दी तो को किसके अंतर का ताता है तो यहाँ पर देख लेंगे तो यहाँ पर आपके सामें लिखा संपर्दान को या के लिए और यह टोपिक देख रहे हैं पर गरीबों को कंबल बाटे क्या गरीबों को कंबल वाटे और यहां पर माने बच्चे को मिठाई दी तो यहां पर क्याएगा संपर्दान आ जाएगा बच्चो क्याएगा है पर संपर्दान कोई भी चैंज नहीं है बिल्कुल सेम तु सेम है आगे दिखते हैं यहां पर वह सा तदभ होगा है देखे चलिए आगे चलते हैं अगले निर भीमान में उपसर्ग उपसर्ग क्या होते हैं चुप पूर में जुड़ते हैं और यहां पे आप देखेंगे निर यहां पे लिखा हुआ है और इसका प्रत्य बनता है ता तो यहां पे बिल्कुल हूब हुए सब तो चैंज है बस ठीक है उसके बाद देखेंगे यहां पे सही नहीं है तो नौ निदियों का समू होता है जिससे उसको धारान यहां पे नौ रतन लिखा है तो नौ रतनों का समू होता है तो यहां पे पूछा गया यह गलत है ठीक है और बाकी यहां पे बिल्कुल सही है यह आपको याद रखना है वह देखे हैं यहां पे यग साला, यहां पे bell के लिए गाड़ी है, यहां पे यग के लिए साला है, कोई भी change नहीं है, ठ्थिक है बच्चों, चलीए आगे चलते हैं, आगे यहां पे लिखा है निश्चे, देखे निश्चे तवाली बात की चाहिए, तो निश्चे में कुन गया, Qaveeswar, देखिए, Qaveeswar स्वार है, और यहाँपे जिर्ख संदी बनी है उसका यहाँपे देखिए, गरीबिलस सिस है, गरीबिलस सिस, गरीबिलस बन जाएगा हुबहु यहाँपर आपके सांसे है, चल्ży आगे चलते हैं सैकरमक किरिया, देखिए, सैकरमक और यहां पर प्रत्य आपके सामने ए दिया गया है आगे चलते हैं उमा से पढ़ा नहीं जाता तो इसमें कुछा गया है आपे वाच्चे है ठीक है और यहां पर पढ़ा रोहन से खेलानी जाता और उमा से पढ़ानी जाता तो भाउत बन हो जाएगा देखिए बिल्कुल सिम तु सम यहां पर लेंग्वेज है कोई भी अंतर नहीं है गाएं मीठा दूद्देती है सही बात है ठीक है उसके बाद यहां पर बहुत से सामानने की बात करें प्रेम अंदे की राहों की तरह आकशिक होता है तो यहां पर क्या है वर्तमान की बात की देगी है ना गाएं जो दूद्द देती है वो परचेंट समय में यहां के वर्तमान समय में ही देगी चलिए आगे चलते हैं सांतरस का स्थाइभाव मैंने और भी क्लास में कराएं ऑफलैंग क्लास में हैं तो यहां पर मन रे तन कागज का पुतला मन जो होता है कागज की अगर उसके बूंद गिर जाए तो मुझक जाता है उसके कोई अस्तित नहीं होता तो यहां पर इसका क्या बना सांतरस यहां पर लिखा हुआ है और यहां पर इसका क्या मुझे का उल्टा होता है तो यहाँ पे दो हो एका उल्टा क्या हो जाएगा बच्चो सो ल्टा हो जाएगा और आपके सामने यहाँ पे हू बहू लिखा हुआ है ठीक है और एक महीने पहले जो हमारी किला से उल्लाइं चली दी उसमें आपको पढ़ाया गया है आगे दिखते हैं पे रहीमन पानी रा यहाँ पे सले सलंकार आपका सामने है तो कोई भी पे अंतर नहीं है जैसे हमने आपको पढ़ाया वैसे आपको परिक्षा में छपा मिला तो इससे आपका क्या है आपका चे मार्क्स आए हैं और लेकिन किसी कारण वस जो वहाँ पे पर रद हो चुका है क्योंकि आउट हो हैं ठीक है लेकिन आपको उसी कंटनि California साथ हम लगाता रहीं पढ़ाते रहेंगे अब देखिए बात कर अने कार्थी अने कार्थी बिद किसे क्ते बेद कहा जाए तो यहां पर इसकी भी भी नुकुंट miss हो जाएगा वच्चो मूल्य यहां पे किस बहसा से उत्पन है तो हिंदी बहसा किस से उत्पन है यही कोशर आपसे पुछा गया है विलकुल यहां पे जन्म पुछा है यहां पे उत्पन पुछा है बात लिए कि है, ऑब भला जिखा है अब भरत भिरंस heap लिखा और यह निर्ज़ जो है हमारी महादेवी वर्मा किये हैं हमने आपको offline class में फड़ाए हैं ठीक है लेकिन मैं आपको सारा content यहां पर online के ही दिखा रहा हूँ और offline batch का यहां पर कुछ नहीं दिखा रहा हूँ आगे दिखते हैं वह बिल्कुल ठक गया देखे जब भी तोलने वाली बात आई यहां पर क्या होता है परीमान आता है तो यहां पर क्या है परीमान की बात करें वस्तु मापी या तोली जाए लेकिन यहां पर ठकान की बात कर तो यहां पर क्या जाएगा वहिए बिलकुल ठक दया तो यहां पर क्या जाएगा परिमान वाचय का देगा। यहां पर पर्थयक्षि लिखा है और यहां पर भी आपका पर्थयक्षी लिखा है जिसको छुपा हुआ हो उसे एपर्टेक्स जिसको आँखे न देख सा है उसे एपर्टेक्स कहा जाता है निमन वीसले लिंक की द्रëश्ची से विकलब, देखें लिंक इनकी दुरस्टी से यहां पर क्या है कांता है, अनुजा है और किर्ष्णा लेकिन यहां पर क्या साप इन jours जोड़ा b lam अलग हो जाएगा बिल्कुल देखे तनुजा हैंपर लिखा है अनुज का अनुजा बन जाएगा तो ये भी क्या है स्टेलिंग बिल्कुल सही है उसी प्रकास से आगे देखे वदू सब्द का अब यहां पर सीमा का क्या बन जाएगा ठीक है इस तृदि और यह बहुचन के रूप में बहुचन के रूप में और शी पिरकास से हैं पर वद्धू का क्या बना वद्धू ये बन गया है ठीक है नाम चेंज है बाकी बहु लिखा हुआ है कोई भी अंतर नहीं है चली चलते हैं आगे चामल के सालक की होता है ये पूछ हगया इसमें यहां पे लिखा हुआ है साखा मेरा किसको कहा जाता है बंदर को कहा जाता है बिलकुल हूब हुए और यहां पे आपका बंदर उपसन में लिखा हुआ है क्या बंदर यहां पे लिखा हुआ है आप सभी को दिख रहा है ची से चलिए तो आप सभी को ची से दिख रहा है आनिल काहा जाता है हवा को तक यहां पे बिल्कूव सेम टुसेम है यह आपके शामने हैं कोई भी अंतर नहीं है झाज किड की खुलने से प्रिकास आई यह हम आपको क्लास में पढ़ाते हैं जहां पर सुधा सुधा है यह यहां पे अनुस्वार की कमी पढ़ेगी मातरा चिन की कमी पढ़ती है तो यह आपको यहां पर भासा उसी प्रकार से नदिया थेती है भासा तो यहां पे-पन्कूर के सामने लिखा रूप में इनका प्रियोंकी इसमें क्या था बहुचन के रूप में, लेकिन यहाँ पर रोम के साथ कूप आ रहा है, रोम का कूप यहाँ निके कूआ तो कूआ तो एक होता है, इसको छोड़कर बाकि आपके सामने अस्ताक्षन लिखा है, लोग लिखा है, दल लिखा है, वो कैतो हैं, कैसे होते हैं, बहुचन होते हैं, चलिए आगे देखते हैं पर अलमारी में देखें में की बात करी जाए तो यहां पर अधिकरन आ रहा है में पेपर तो यहां पर विभक्तिशी में पर आ रहा है यहां पर अधिकरन यहां पर लिखा हुआ है बनाकर का प्रत्य दिखें खाकर बनाकर तो यहां पर कर क्या होता ह प्रत्य होता है यह आपको देखे लिए यहां पर कर लिखा हुआ है और इसके बारे में मैंने आपको वीडियो में बता रखा है और यह देखे सारी वीडियो कितने कितने दिन की पुरानी है यह 4 दिन, exam से 4 दिन पहले की यह वीडियो है जाहाँ साथ से question पूछा गया है और यहां पर था अरहा का फर्क है बस यहां पर देखिए गार चापnut-देकर यहां पर भेटो खशागा प्रत्य पूछ अगया प्रत्य का क्या गया हुआ अराम कुर्सि दिखे जहां परिको या के मैंने आपको बताया अगर हम विभक्ति चिनों का प्रियोग करते हैं तत्सम में आता है किसमें तत्पुरुष समास में आता है यहां पे पूछा गया है को यह चीड़ी को मानने वाला या आराम के लिए कुरसी तो यहां पे आपके सामने क्या बनेगा तत्पुरुष समास आ जाएगा किलिए रह जेन पेलेस इंदर क्या अंतर है कुछ अंतर नहीं है जिर्फ एक सद्दका है लेकिन हमें जो कंटेंट है उसी बेस पे पूछा गया है हूब हूब आपके सामने लिखा हुआ है आगे चलते हैं देकिन विवरन चिन की बात करें तो विवरन चिन आप देखेंगे यहाँ पे लिखा हुआ है विवरन चिन दो बिंदी के साथ एक माइनस का चिन है और यहाँ पे आप देखेंगे विवरन का ही चिन कुछ अंतर नहीं है बिल्कुर सेम्ट्यू स्विमाम से परिक्षा में संख्या के रूप में, जब जहां पर किसी संख्या का निर्धारित हो जाए, क्या निर्धारित हो जाए, जिसको हम आसानी सी गिन सके, उसे संख्यावा चक जिसे, दो सेव मेज पर रखें तो संख्यावा चक है, यहां पर क्या जाएगा बच्चों, दर्जन, क्या आएगा है इसे कहते हैं अनुकरनात्मक किरिया ठीक है यहां पर उपस्वान में है ही नहीं इसलिए यहां पर क्या ये कोशन गलत था ठीक है आगे चलते हैं लता बंगेसकर गीत गा रही है तो यहां पर जब रहा आ जाए और गीत तो वरतमान समय में गा रही है तो यहां पर क्या हो जा वाला होता है उसे हम एपोन कहते हैं या उसको तातकालिक कहा जाता है मजदूर द्वारा पेड़ काटा गया देखे जहां पर भी द्वारा आ जाए वहां पर मैंने आपको क्लास में बताया था और यह देखी क्लास से आपकी कब कब की है यह आप देख लेंगे यहां पर आजाता है देखिए बिल्कुल आपको वही content है और से हुब हुआ आपको question भी आप मिले है exam में अभिग्या देखिए अभिग्या का विपरित क्या पूछा है अभिग्या निभिग्या लिखा है बिल्कुल यहां पर सेमे कोई भी अंतर नहीं है यहां भिग्या तो अनिभिग हरस है और यहां पर एक का नाम दे देगा है वासल्य तो वासल्य को मिला के 10 बन जाएंगे तो याद रखना तो इस्थाइबाई जो कुल है वो कितने होता है नो अल्ले की नाम देगा है यहां पर वासल्य को चोड़के तो वासल्य को चोड़के कितने बने 10 यहां पर बन च सामने लिखा है तो यह किसके अंतर गता है संबंद वाचक सुन नाम के ठीक है कोई भी अंतर आपको नहीं मिलेगा देखने के लिए चले आगे चलते हैं नेल गगंसा देखे यहां पर आपको मैंने पहचान बताईती वीडियो क्लासिस में भी कि जहां पर सा जुड़ जाए उसके जैसा तुल ना की जाए और यहां पर क्या है नेल गगंसा है यहां दीपसा मन कैसा दीपसा मन है तो कौन सा आएगा उकमा अलंकार आ जाएगा और यहां पर आपका आंसर क्या बना है उकमा ही अलंकार बना है हरी का अनेकार्थी देखे हरी किसका होता है हरी का अनेका हैं दोहा और रोला को किरम से मिलाने पर देखिए दोहा और रोला को यहां पर दोहा और रोला को जोड़ने की बात कि उसे कुंडलिया कहा है और यहां पर कॉश्चन में दोहा रोला लिखा है तो उसे भी हम क्या कहेंगे कुंडलिया ही कहेंगे क्लियर है कोई भी अंतर नहीं है बिल्कुल सेंटु सेम है चलिए लगातार आप ऐसी तरह से हमाई साथ चुड़े रहेंगे देखें यहां पे बेहतर तो बेहतर क्या गुन होता है बेहतर गुन होता है उसके बाद सूर सागर किसकी है तो सूर सागर किसकी है तो यहां पे सूर सागर किसकी है साहित्य लेहर नहीं है, क्लियर है, चलिए, आगे चलते हैं बिहारी हिंदी का विकास, देखें, बिहारी हिंदी का विकास किस से हुआ है, तो बिहारी हिंदी आप देखेंगे, मागदी अब भिरन से हुआ है, और आपके उपसन में भी यही लिखा है, देखें, बिल्कुल सेंटू सेंटू इस्थान वाचक तो भीतर बाहर यहां पे लिखा है तो भीतर बाहर क्या बनता है बच्चो क्या बनता है इस्थान बनता है क्या बनता है इस्थान वाचक बनता है आप याद रखेंगे इस्थान वाचक यहां पे बनता है और हुब हुब आपके परिक्षा में भी पूछा ग देखे रहा है यहां पर उीडर्द लिखाए है और आप है कि में में लिखाए है यह आपके सामनेंगे जब्दिब्सक करने है रहा है कि हमारी क्वेर्श से तूर्शन पूछे गए हैं, उसके बाद बात करते हैं, पर आभे उभे, और यहां पर कूल-कूल की बात करें, वजली क्लास में मैंने आपको बताया था, देखें सम्शुरूत ही विननारतक सब्दें, कूल यह के वांस होता है जाती होता है, ठी पूल कमाते हैं, तो हम किनारी पे जाते हैं तो यहां पे आंसर बना है, ठीक है? खूल यहां पEichen Once बना है, Ôंस के बिलकुत समान है, फैंक कर चलाया जने वाला देखें फैक कर चलाया जाने वाला कुंस होता है अस्तर होता है और आप देखेंगे यहां पर लिखा है अस्तर और इसके बारे में मैंने आपको वीडियो में बताया हुआ है आप वीडियो में जाकर देख सकते हैं और दो महीने यह पुरानी वीडियो है कितनी दो महीन पुरानी ये वीडियो है जहां साबसे कोशन पूछा गया है रामाण के रचेता देखें यहां पर दो तरीका बदल गया है यहां पर लिखाए आदि कवी रिक्तिस्थान की जगे पुछा है संस्किरत में रामाण की रचना तो वालमी की हाँ पर लिखाए और रामाण में है बच्कों याद रहीं और सरसोती किसका फारवति किसका फारवति है लेकिन यह सकता अंतर है । कामनी का, किसका बच्चों कामनी यहाँ पर अलग है और एक उसके बाद बाद करते देखें नियत और नियत और यहां पर भी आप देखेंगे नियत और नियत दोनों सभी हूब Raw कोई भी अंतर नहीं है आपला दोव इहता है क्ति है निष्चिता होती है फिर इसके पाद इराद होगा और यहां पर देखेंगे निष्चित इस्तरिलिंग की बात करें, यहां पर पुल्लिंग पुछाए यहां पर वीद्वर है लेकिन बात करें दीमक क्या है यहां पर इस्तरिलिंग है और आपके लिखा वह एक कोई भी अंतर नहीं है, वो ही कोउशन आपसे परिक्ष्या में पूछे गए, यह भी इस ट्रिलिंग है, गुरु जन का बहु अचन देखे, गुरु जन का बहु अचन यहाँ पे हुबभँ, इसी तरह से पूछा गया है, और यहाँ पे भी गुरु का देखिए गुरु लिखा है इसका बहु अचन कुछ है गुरुजन कोई भी अंतर नहीं है बच्छो देखिए यहां पर लिखा है गुरुजन कोई भी अंतर नहीं है इसमें आगे चलते हैं श्वाण निम यहां पर पुछा गया है ठीक है और संग राम में मोल सर्द देखि में जब इम जुड़ जाता है ठीक है क्या जुड़ता है इम जुड़ जाता है उसके बाद देखेंगे हाँ पे संगराम जब हम इसका उपसर ही निखा लेंगे तो क्या बनता है बच्चो सम बनता है सम योग हो सम वाद हो संगराम हो बात एक ही है ठीक है क्योंकि इसमें यहां पर पूछा है अव्यवी भाव देखे जिसमें शुरू में भर आ जाए प्रति आ जाए यथा आ जाए तो वहां पर अव्यवी होते हैं और यहां पर क्या लिखा है और आप इससे पहचाल लेंगे अव्यवी भाव यहां पर लिखा है और यहां पर भर हमारे सामने सा है पुरुषवाचक है और पुरुषवाचक का कौन सा है मध्यमें यहां पर दिखेंगे मध्यम लिखा हुआ है और यहां पर तुग्जू के बात करें तो यहां पर भी मध्यम लिखा है कोई भी अंतर यहां पर नहीं है वैसे ही आपको जैसे पढ़ा है वैसे आपकी परि बनते हैं चोटाओ बड़ाओ मिलकर बड़ाओ बन जाते हैं, उसी प्रिकासे यहां पर छोटाओ छोटाओ बड़ाओ बन जाएगा, उसके बाद बात करते हैं विराम चिन को अलग करने वाला, योजक भी योजक भी बना है, कोई अंतर नहीं है, वही आपसे पूछा गया है, जो आपको पढ़ाया है, चलिए आगी चलते हैं, दिनेस रोज चार लिटर दूद पीता है, अब दूद पीता है, तो यहाँ पे क्या होता है, वहलडगा गिर गया, और रिसी की गाएं बहुत दूद दे दूद देती है, तो यहाँ पे परिमान आ रहा है, और यहाँ पे भी क्या आएगा, यहाँ पे पीने की बात चलिए, यहाँ पे देने की बात चलिए, ठीक है, काहें दूद दूद दे जाता है, यहाँ पे क्या बना है, परिमान वाचा को विशेशन बन जाएगा, उसके ब बाजार से आकर सीता खाना पकाएगी दीए पकाएगी क्या पकाएगी तो किसकी बात चली यहां पर आकर किसको बच्छो आकर और यहां पर क्या है खाकर और किसका अंसर यहां बनना है पूर कालिक का बन रहा है तो यहां पर भी क्या लिखा है पूर कालिक है आकर खाकर पीकर पर्सो कर यहां परिकर जिसके साथ लगा है कुंसी होती है पूर कालिक किरिया होती है। चलिए आगे चलती है…atin, यह पर अपादान से पुछाया, अपादान यहाँ जो अंतर अंतर संपर्खछण जाये तो यहां पर क्या है कि अपदान आ रहा है उसके बाद मुझ से पत्र लिखा गया नहीं जहां पर मुझ से या मेरे दुआजा की बात कर जाए तो यहां पर क्या आ रहा है से यहाध वाच्छे होता है और यहां पर भी आपके सामने करम機 पात्र इंसर बन रहा है आगे चलते हैं देखें यहाँ पर लिखा है मूख, मूख का विलोम मूख का विलोम पूछ है और यहाँ पर आप देखेंगे बिल्कुल हू बहू लिखा है मूख का विलोम क्या है और यह आपकी किलास है दो हफ़ते पहले ठीक है दो वीक पेले हमने आपको पढ़ाया था तो यहां पर मूख का वाचाल हा और आप देखेंगे मूख का वाचाल यहां पर लिखा हुआ है कोई भी अंतर नहीं है आगे देखते हाँ पे अद梁द रसकाई स्थाइ देखे अद बुद्ध का विस में है और यहां पर आप पेलिये को कहा है कि हम पे रोला और दोहा को मिलाया गया है ठीक्य है ठीक है ड्रोला में कितने होते हैं इसे चल्हान इसकी आम किरपा भव निसार निसारी दिखी जहां पर भी भेद रही तारोप हो यानि कि होँआ पर भेद नहीं होना चाहिए कौन सा होता है रूपक अलंकार होता है यहां पर भी आप दिखेंगे रूपक अलंकार का ही आंसर बना है अब बात करें अंक देखें अंक को क्या क्या कह है बच्चो पत्रिका का अंक कहा है तो अंक के तपर पत्रिका पर अंक होता है संख्या तो होती है या कहा जाए निसान इसको कहा जाता है या नाटक का अध्या है कि कि संख्या है संख्या नंबर क्या है तो इसका क्या बना है अंक का बिल्कुल यहां पर पूछा और यहां पर भी अंकी बात कीगे, तो यहां पर आंसर क्या बना है, संख बन जाएगा, क्लिए रहे, संख है, यहां पर बन चुका है, चलते हैं आगे, अब पिताजी तीर्थ यातरा पर जाएंगे, जाएंगे की बात करेंगे, नहीं अनके, भविश्यकाल की, तो यहां पर क्या लिखा है वह पुस्तक पढ़ेगा और यहाँ पे जाएगे ठीक है तो क्या बनना है बहुत से काल बनना है और यहाँ पे आंसे क्या बनना है बहुत से काल बनना है अब बात करते हैं यहाँ पे मुझसे पतर लिखा गया देखिए मुझसे पतर लिखा गया यह से गया के दुआरा आ रह आप सबी को समझ में आ चुका है चलिए बहुत सांडाग और इसी भरोसे की साथ लगाता है अब हमारे साथ पढ़ेते रहे जुड़े देख प्रेय फुलित यहां पर क्या है बच्छो प्रेय यहां पर उपसरग है और आप देखेंगे यहां पर क्या रहा है प्रेय आ रहा है ठीक है तो पिरह यहां पे बिल्कुल अलग होता है उसके बार बात करेंगे कौन सा किरिया विशेशन है देखे किरिया विशेशन यहां पे पूछा गया है धीरे धीरे यहां पे लिखाया और यहां पे दो हपते पहले की क्लास है और यहां पे आप देखींगे धीरे धीरे आ पानी की बात करें तो पानी तो यहां पे पानी किसका बच्छो हाथ का बनाए तो पानी का यहां पे पहले का पानी है तो यहां पे देखेंगे जल जल का पानी बना है तो यहां पे पानी की तो किसमा आ रहा है बच्छो जल यहां पे पहले में आ रहा है और यहां पे हात आ र तो यहाँ पे सामने लिखी हुई है, बीजक रमैनी ठीक है, यहाँ पे क्या है रमैनी और जो आपके कोशन यह बच्चे हुए हैं सब हमने आपको ओफ लाइन में करा रखा है, मैथिली भासा के प्रिशिद कवी है, किस के थे बच्चो, विध्यापती थे, अब यहाँ पे द तो यहाँ पे, यहाँ पे आपके कोशन कम्प्लिट हो चुके हैं, देखें, जो हमने आपको पढ़ाया, वही आपकी परिख्चा में मिला और यहाँ पे आपका प्यारेगर आपको छोड़कर, लगभग सभी तरह के कोशन आपने देखिए हुबभु आपकी परिख्चा में मिले जो हमने ओलाइन में पढ़ाएं और जो यहां पे जो आपके गध्यान से उन्हें छोड़कर यहां पे सभी कोश्चन हमारे ओफ लाइन और ओलाइन पर जो हमने पढ़ाया है वहीं से पूछे गए हैं तो इसी भरोसे के साथ सभी हमारे चैनल से जुड़े हैं विमर् जैसे आपने तैयारी की थी उसी मेहनत और लगन के साथ हमारे साथ जोड़े रहेंगे और हमारे साथ तैयारी करेंगे सभी टीचर्स के दुआरा कि बहुत ही अच्छे कंडेंट के साथ हमारे सभी टीचर्स टीम आपको पढ़ा रही है तो इतना ही कहना चाहूंगा आप इस स सेशन को ज़्याद से ज़्यादा सेयर करें ताकि उन बच्चों तक यह पोच मैसेज पोच जाए जो किसी ना किसी हिंदी में किसी ना किसी डाउट के कारण उनका परिक्षा पढ़ना बहुत खराब हो जाता है तो मैं उम्मीद करता हूं इस बार की तरह ही आपको अच्छे म मिलेंगे अगर आप हमारे साथ चूड़े रहेंगे तो सब बच्चे क्या करेंगे एक बार इसको अपने गुरूपों में सुसल मीडिया पर जहां जहां आपके अकाउंट्स हैं वहां पे सेयर कर देंगे और इसी प्रिकार की लगातार आप अपडेट जानने के लिए हमार साथ चूड़े रहें और एक बार सभी बच्चे जिनों ने तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब निगास जो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिलकुल नम भूले फिर मिलते हैं आज के लिए अलविदा चाते हैं जय ही जय भारत